दोस्तों, अगर आप किसी इमरजेंसी में हैं और आपको पैसे की बहुत ही ज़्यादा रिक्वायरमेंट है और आप कहीं से लोन लेना चाहते हैं तो आपने बहुत ही सही वीडियो पे क्लिक किया हुआ है, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको इंस्टामनी से पर्सनल लोन अप्लाई करने का फुल प्रोसेस बताएंगे और जो भी लोन का अमाउंट मिलता है आप उसको अपने बैंक अकाउंट में कैसे ट्रांसफर करेंगे इसको लाइव करके भी दिखाएंगे। इस एप्लीकेशन में आपको दो मिनट के अंदर पाँच हज़ार से लेकर पचास हज़ार तक की लोन अमाउंट मिलने की चांस रहती है। वहीं हम यहाँ पे लोन रिपेमेंट की बात करें तो आपको इक्यानवे दिन से लेकर डेढ़ सौ दिन का समय मिल जाता है लोन को रिपेमेंट करने के लिए। वहीं हम यहाँ पे इंटरेस्ट रेट की बात करें तो आपको यहाँ पे 24 परसेंट से लेके 48 परसेंट तक का इंटरेस्ट रेट आपको पर एनुअली पेमेंट करना होता है। यहाँ पे आपको 100 परसेंट डिजिटल प्रोसेस मिल जाता है। लोन अप्लाई करने के लिए केवल आपको आधार कार्ड और पैन कार्ड देना होता है, इसी के बेसिस पे लोन मिल जाता है। तो चलिए शुरू कर लेते हैं कि हम लोन के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हैं। लोन अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको इस एप्लीकेशन को अपने फोन के अंदर इंस्टॉल करना होगा, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। लिंक पे क्लिक करेंगे और सबसे पहले आप इस एप्लीकेशन को अपने फोन के अंदर इंस्टॉल कर लेंगे। एप्लीकेशन इंस्टॉल करने के बाद ओपन का बटन मिलता है, सिंपली ओपन वाले बटन पे क्लिक करेंगे और आप एप्लीकेशन के अंदर पहुंच जाएंगे। सबसे पहले आपसे परमिशन मांगी जाती है, टर्म एंड कंडीशन मिलेगा, एक्सेप्ट करेंगे और नीचे में I agree का ऑप्शन मिल जाता है, I agree पे क्लिक कर देंगे। जितने भी परमिशन आपसे मांगी जाएगी आपको यहाँ पे अलाउ कर देना है। उसके बाद जस्ट आप नेक्स्ट स्टेप में पहुंच जाते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दो मिनट के अंदर आपको यहाँ पे लोन मिल जाता है। फास्टेस्ट कैश डिस्ट्रीब्यूटर होता है, hundred percent fully digital process होता है। लोन अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पे दो ऑप्शंस मिल जाते हैं, यहाँ पे साइन अप का और साइन इन का। जो पहले से अकाउंट बनाए होंगे साइन इन पे क्लिक करेंगे और जो यहाँ पे नया अकाउंट बनाना है उनको यहाँ पे साइन अप पे क्लिक करना है। तो सबसे पहले साइन अप पे क्लिक करेंगे, आपको यहाँ पे तीन ऑप्शंस मिल जाता है। पहला ऑप्शन में आपको गूगल से साइन करने के लिए बोला जाता है, सेकंड फेसबुक से और थर्ड में मोबाइल नंबर से। तो आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। सबसे पहले आपकी मोबाइल नंबर मांगी जाती है। आप यहाँ पे ध्यान रखिएगा, जो भी आपके आधार कार्ड से फोन नंबर लिंक होगा वही फोन नंबर इंटर करेंगे। इंटर करने के बाद सेंड ओटीपी का ऑप्शन मिलता है, सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे, आपको फोन नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया जाता है। उस ओटीपी को आपको यहाँ पे फिल कर देना है। ओटीपी फिल करने के बाद आपकी ओटीपी यहाँ पे वेरीफाई हो जाती है। फिर आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस मिल जाता है। यहाँ पे आपको अपना जीमेल अकाउंट देना होता है। तो साइन विथ गूगल पे क्लिक करेंगे, आपके फोन में जितने भी जीमेल अकाउंट होंगे सामने खुल के मिल जाते हैं। यहाँ पे कोई भी आप अपना एक अकाउंट सेलेक्ट कर लेंगे और फिर नेक्स्ट स्टेप में आप पहुंच जाएंगे। उसके बाद सबसे पहले आपकी यहाँ पे पैन नंबर मांगी जाती है, तो पैन कार्ड तो सबके पास होगा, आप अपना पैन कार्ड से देख के पैन नंबर यहाँ पे फिल करेंगे। उसके बाद आपकी यहाँ पे फुल नेम मांगी जाती है, जो भी आपके पैन कार्ड पे नेम होगा उस नेम को यहाँ पे फिल करेंगे। डेट ऑफ बर्थ मांगा जाएगा, फिल करेंगे। जेंडर सेलेक्ट करेंगे। जेंडर सेलेक्ट करने के बाद नीचे में प्रोफेशनल डिटेल का ऑप्शन मांगा जाता है, यहाँ पे चूज पे क्लिक करेंगे और आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन मिल जाते हैं। अगर आप सैलरीड होंगे तो सैलरीड सेलेक्ट करेंगे, सेल्फ एम्प्लॉयड होंगे तो सेल्फ एम्प्लॉयड सेलेक्ट करेंगे। अगर आप इसके अलावा भी कुछ करते होंगे तो नॉन ऑफ अबव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपकी बिजनेस की नेम मांगी जाती है, जो भी आपका नाम होगा बिजनेस का उसको इंटर करेंगे। बिजनेस टाइप यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। नीचे में एज ऑफ बिजनेस मतलब कितने साल से आप बिजनेस को चला रहे हैं उसको यहाँ पे इंटर कर देना है। आपकी यहाँ पे मंथली सेल्स कितनी की आप कर लेते हैं उसको इंटर कर लेंगे।
नीचे में आपसे लैंग्वेज पूछी जाती है, आपका जो भी लैंग्वेज होगा उसको आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे और सेव एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपकी पिन कोड मांगी जाती है, आप अपना पिन कोड यहाँ पे इंटर करेंगे, जहाँ पे आपका बिजनेस होगा वही पिन कोड आप यहाँ पे इंटर करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपसे नीचे में पूछा जाता है कि क्या आप इसके पहले कहीं से लोन लिए हैं और लोन लिए होंगे तो यस I have पे क्लिक करेंगे और नहीं लिए होंगे तो no I have no loans वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे। उसके बाद फिर आपसे पूछा जाता है कि आपके पास क्रेडिट कार्ड है, अगर होगा तो यस I have पे क्लिक करेंगे, अगर नहीं होगा तो नो I don't have पे क्लिक आप कर देंगे। फिर आपसे पूछा जाता है कि क्या आपका कोई भी लोन या क्रेडिट कार्ड का ओवर ड्यू है, मतलब कि पेमेंट आप करने से पहले लेट हो जाते हैं, अगर वैसा होगा तो आप यहाँ पे यस I have पे क्लिक करेंगे, नहीं होगा तो नो I have don't पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद फिर आपसे पूछा जाता है कि जो भी आपका बिजनेस का पेमेंट आता है कौन से बैंक में आता है, जो भी बैंक अकाउंट होगा आप उसको अपना सेलेक्ट कर लेंगे। और नीचे में आपसे पूछा जाता है कि क्या आपके पास डेबिट कार्ड है उस अकाउंट का, अगर डेबिट कार्ड होगा तो I have पे क्लिक करेंगे, अगर नहीं होगा तो I have done पे क्लिक कर देंगे। फिर आपसे पूछा जाता है कि जो भी आप अकाउंट सेलेक्ट किए हैं उसका नेट बैंकिंग आपके पास है या नहीं, होगा तो yes I have net banking पे क्लिक करेंगे, अगर नहीं होगा तो I don't have पे क्लिक कर देंगे। हमारे पास है आई हैव नेट बैंकिंग पे क्लिक कर देते हैं। नीचे में आपसे रिक्वायरमेंट लोन अमाउंट का ऑप्शन मिल जाता है, मतलब कि आपको कितने अमाउंट चाहिए लोन का, उसको आप यहाँ पे इंटर करेंगे। और उसके बाद आपको यहाँ पे इंटरेस्ट रेट सेलेक्ट करने के लिए बोला जाता है। इंटरेस्ट रेट इंटर करने के बाद आप जैसे ही सबमिट एंड चेक वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, आपके सामने लोन अमाउंट खुल के मिल जाता है, जिसमें कि आप देख सकते हैं कि हमारे केस में पंद्रह हजार तक का लोन मिल सकता है, कैश लोन आपको मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कितने अमाउंट के लिए आप अप्लाई कर रहे हो वो भी मिल जाता है। ईएमआई की बात करें तो आपको पाँच महीने का ईएमआई का ऑप्शन मिल जाता है, जिसमें आपको यहाँ पे चौंतीस सौ पचास रुपये पेमेंट करना होता है। आपको नीचे में पर्पस ऑफ लोन का ऑप्शन मिल जाता है, आप ये जो लोन लेना चाहते हैं क्यों लेना चाहते हैं, आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं, आप कोई भी एक ऑप्शन सेलेक्ट कर लेंगे। और नीचे में सेव लोन रिक्वायरमेंट का ऑप्शन मिल जाता है, सिंपली आप इस पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही क्लिक करते हैं आपके सामने यहाँ पे कुछ इस टाइप के इंटरफेस मिल जाता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इंस्टा मनी कैश लोन का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है। लोन अमाउंट आपको यहीं पे पंद्रह हजार का मिल जाता है। ईएमआई आपको यहाँ पे चौंतीस सौ पचास रुपये पर मंथ जमा करना होता है। आपकी कार्ड की यहाँ पे यूनिक नंबर मिल जाती है। अब आपको यहाँ पे लोन लेने के लिए तीन स्टेप कंप्लीट करना होता है, जिसमें कि आपसे यहाँ पे कुछ पैसे मांगी जाएगी जिसको आपको यहाँ पे पेमेंट करना होता है, यहाँ पे केवाईसी कंप्लीट करना होता है और दो मिनट के अंदर आपका लोन अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाता है। दूसरे जगह पे आप लोन अप्लाई करते हैं तो वहाँ पे आपसे प्रोसेसिंग फी लिया जाता है, जो कि आपके लोन अमाउंट से ही काट लिया जाता है। लेकिन यहाँ पे आपको वही प्रोसेसिंग फी पहले देना होता है, उसके बाद आपको लोन अमाउंट मिलता है। तो प्रोसेसिंग फ़ी के लिए आपसे यहाँ पे एक सौ निन्यानवे रुपये की चार्ज मांगी जाती है। तो यहाँ पे आपको ये चार्ज पे करना होगा, तभी आपको यहाँ पे लोन मिलता है। तो चार्ज को पे करने के लिए आप यहाँ पे नीचे वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको टोटल पेएबल अमाउंट मिल जाता है। आपको यहाँ पे पेमेंट करने का बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कि यूपीआई कार्ड, नेट बैंकिंग का, डेबिट कार्ड का।
कोई भी आप एक ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे और आपको यहाँ पे पेमेंट पहले कंप्लीट कर देना है। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारे केस में एक सौ निन्यानवे का पेमेंट हमने कंप्लीट किया हुआ है। तो जैसे ही डन वाले बटन पे क्लिक करेंगे नेक्स्ट वाले पेज पे पहुंच जाते हैं। उसके बाद आपके सामने अपलोड पैन कार्ड का ऑप्शन खुल के मिल जाता है। यहाँ पे आपको पैन कार्ड का फोटो क्लिक करके अपलोड कर देना है। फिर नेक्स्ट में आपको यहाँ पे रेसिडेंटल इन्फॉर्मेशन अपलोड करना होता है जो कि आपके आधार कार्ड से डिटेक्ट की जाती है। यहीं पे आपको आधार कार्ड का दोनों साइड का फोटो अपलोड करना होता है। पहले में फ्रंट साइड में फ्रंट साइड अपलोड करेंगे, बैक साइड में बैक साइड का फोटो अपलोड कर देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे आपकी एड्रेस मिल जाती है, एड्रेस वेरीफाई कर लेंगे। कुछ यहाँ पे क्लियर करना होगा, फिल करना होगा, आप उसको फिल कर देंगे और नीचे में सबमिट का बटन मिल जाता है, सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। फिर आपके यहाँ पे बैंक इन्फॉर्मेशन मांगी जाती है। सबसे पहले बैंक नेम यहाँ पे इंटर करेंगे, आपको यहाँ पे बैंक नेम मिल जाता है, स्टेट मिल जाता है, डिस्ट्रिक्ट मिल जाता है, ब्रांच मिल जाता है, आईएफएससी कोड मिल जाता है, अकाउंट नंबर मिल जाता है। ये सब सारी डिटेल फिल करेंगे और नीचे में सबमिट वाले स्टेप पे आप क्लिक कर देंगे। तो जैसे आप सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपकी बैंक डिटेल वेरीफाई करी जाती है। उसके बाद दो मिनट के अंदर आपका जो भी लोन का अमाउंट होता है, जैसे कि हमारे केस में हमारा पंद्रह हजार का था, दो मिनट के अंदर हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाता है। तो दोस्तों आप इस प्रोसेस को फॉलो करके इंस्टामनी एप्लीकेशन से लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं और आपको यहाँ पे सक्सेसफुली लोन मिल जाता है। अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें ताकि बैंकिंग और फाइनेंस से रिलेटेड वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके।